अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन प्रेस करिए और साथ में ज्वाइन करिए फ्री TELEGRAM CHANNEL जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। सो 24 नवंबर 2021 Morning shift exam Ugc NET के लिए कैसा रहा, कंप्लीट एनालिसिस करेंगे क्वेश्चन आंसर के साथ, जानेंगे कैसे क्वेश्चन आए थे, कैसे टॉपिक्स थे, सब कुछ डिस्कस किया जाएगा। तो वीडियो को अंत तक बने रहिए, लेकिन उससे पहले आपके लिए ज़रूरी अपडेट देखिए, जिन स्टूडेंट का अभी एग्जाम होने वाला है वो अपने एग्जाम को सबसे बेस्ट बना सकते हैं बेस्ट टेस्ट सीरीज़ के साथ। सो ये आपको मिलेगा नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको व्हाट्सएप पे पाँच मिनट के अंदर। PAPER 1 की कॉस्ट ओनली नाइन्टी नाइन रुपीज़, जिसमें आपको मिलेगा यूनिट एक से लेकर दस तक unit wise question, previous question, mock test, सब कुछ नाइन्टी नाइन में आपके व्हाट्सएप पे। PAPER 2 के ये सब्जेक्ट लिखे हैं तो आप इसका टेस्ट सीरीज ले सकते हैं व्हाट्सएप पे पाँच मिनट के अंदर सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। सो अपनी तैयारी को बेस्ट बनाइए, जल्दी से इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप करिए। आपको अपना नाम लिखना है, साथ में आपको लिखना है नाइन्टी नाइन टेस्ट सीरीज, आपको पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। सो देखिए, बात करते हैं PAPER 1 के Morning shift के बारे में। सो देखिए, Morning shift में सबसे पहले देखिए मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि हम हर एक यूनिट के टॉपिक डिस्कस करते हैं। टॉपिक क्लियर होने के बाद फिर हम कुछ क्वेश्चन आंसर डिस्कस करते हैं। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिए, ठीक है। आपको पता चल जाएगा कि कौन से क्वेश्चन आए थे, कैसी तैयारी करनी है। तो देखिए, यहाँ पे आज Teaching aptitude के कोई ज़्यादा क्वेश्चन नहीं थे, सिर्फ एक या दो क्वेश्चन थे। स्वयं से एक क्वेश्चन था, एक वैसे था, तो I think ये दो क्वेश्चन थे। सो रिसर्च एप्टीट्यूड में सिर्फ दो क्वेश्चन थे, एक या दो उसमें थे। असर्शन रीजन का क्वेश्चन यहाँ पे था, ठीक है। थोड़ा सा टफ लेवल था Morning shift का। सो कॉम्प्रिहेंशन भी हार्ड लेवल का था, ठीक है। Morning shift में देखिए कम्युनिकेशन में बैरियर्स आया था, क्लासरूम कम्युनिकेशन में बैरियर का क्वेश्चन था, ठीक है। क्लासरूम कम्युनिकेशन जो होता है ना, उसमें बैरियर वाला क्वेश्चन था। सो देखिए यूनिट 5 है मैथमेटिकल रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड। इसमें देखिए डायरेक्शन सेंस का था, परसेंटेज रेशो का क्वेश्चन था और स्पीड डिस्टेंस का रेशो क्वेश्चन था, ठीक है, स्पीड एंड डिस्टेंस। सो ये थे क्वेश्चन। सो इसमें क्या था कि ये टॉपिक्स में से देखिए जो कैलकुलेशन वाला पार्ट है वो सबसे ज़्यादा ज़्यादा था, यानी कि आसान था, लेकिन कैलकुलेशन, कैलकुलेशन सबसे ज़्यादा करनी थी, ठीक है। लॉजिकल रीजनिंग में बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन था पूर्ववत शेषवत का, ठीक है, पक्का धर्मता का, और मिडल टर्म फैलेसीज का क्वेश्चन था। मिडल टर्म फैलेसीज क्या है और दृष्टांत, ठीक है, दृष्टांत क्या है वो क्वेश्चन था। तो आप देख सकते हैं कि कितना हार्ड लेवल का यहाँ पे पेपर था। तो डाटा इंटरप्रिटेशन भी हार्ड लेवल का ही था, ठीक है। आईसीटी में देखिए कंपाइलर का क्वेश्चन था, ठीक है। सो यहाँ पे फायरवॉल का क्वेश्चन था, ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन था फायरवॉल का, ठीक है। यहाँ पे डी जी लिख हो गया साथ में, लेकिन फायरवॉल का क्वेश्चन था यहाँ पे। और एजुसेट सैटेलाइट का क्वेश्चन था। और आप यूनिट 9 की बात करें, पीपल डेवलपमेंट इन्वायरमेंट की, यहाँ पे देखिए इन्वायरमेंटल इश्यूज थे, नेचुरल हजार्ड था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थे। इनके अलावा काफ़ी क्वेश्चन थे, ठीक है। और हायर लर्निंग, एनआरएफ, ठीक है, इनको ये क्वेश्चन कह रहे हैं, लेकिन इनके अलावा देखिए एक क्वेश्चन आया था यूनेस्को का, ठीक है, यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट में कौन से वो थे, ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन था, ठीक है। तो यूनेस्को वाला क्वेश्चन आया था हायर एजुकेशन सिस्टम में, ठीक है। तो ये थे टॉपिक्स। अब आप बात करते हैं क्वेश्चन आंसर के बारे में। सो देखिए पहला क्वेश्चन था ये, ठीक है। आपको देखिए क्वेश्चन में कुछ कुछ क्वेश्चन बताए हैं, आपको मैं क्लियरली बताऊंगा। C D spiral read only और राइट ओनली, ठीक है। तो यहाँ पे बताना था कि जो रीड ओनली मेमोरी या राइट ओनली मेमोरी इनमें से क्या है, ऑप्शन दिए थे। तो देखिए जो सी डी रोम है वो है रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। सी डी रोम क्या होती है, रीड ओनली मेमोरी होती है, ठीक है। सी डी जो रोम है वो है रीड ओनली मेमोरी, ठीक है। आपको दोनों में से कोई एक चुनना था, तो ऐसा ही क्वेश्चन था यहाँ पे। सो क्वेश्चन दो था क्योटो प्रोटोकॉल गैसेस से। अब देखिए ये पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट से क्वेश्चन था, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल गैसेस आपको देखनी थी। सो देखिए आपको ऐसे ऑप्शन थे, ऑप्शन थे चार, लेकिन मुझे तीन पता चल पाए, तो आपको मैंने तीन लिखे यहाँ पे, S O two, C O two, ठीक है, सी एच फोर, तो एक और था। तो इनमें से आपको क्वेश्चन का आंसर ढूंढना था क्योटो प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल गैसेस का, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल में गैसेस कौन कौन सी रखी गई हैं। सो देखिए यहाँ पे सिक्स कैटेगरी है, कई देखिए सेवन बताते हैं लेकिन सेवन नहीं है, सिक्स है। आप गूगल भी चेक कर सकते हैं, बाकी जगह भी चेक कर सकते हैं। तो सिक्स कैटेगरी है गैसेस की जो क्योटो प्रोटोकॉल के अंदर है, ठीक है, जो कि ग्रीन हाउस गैसेस है, ठीक है। ग्रीन हाउस गैसेस कौन सी है क्योटो क्योटो प्रोटोकॉल में? सिक्स कैटेगरी है। कार्बन डाइऑक्साइड इनकी सी ओ टू, ठीक है, और मीथेन है C H four, nitrous oxide है एन टू ओ, और हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है एच एफ सीज, ठीक है, परफ्लोरोकार्बन है P F Cs and sulphur hexafluoride है एस एफ सिक्स। तो ये गैसेस है, तो आपको यहाँ पे गैसेस चूज़ करनी थी, ठीक है। और नेक्स्ट है डाटा कलेक्शन। डाटा कलेक्शन कैसे किया जाता है, ठीक है, ये क्वेश्चन था रिसर्च एप्टीट्यूड का, एक असर्शन रीजन का भी था, लेकिन मुझे ये पता चल पाया डाटा कलेक्शन कैसे किया जाता है। तो राइट आंसर देखिए ऑब्जर्वेशन से। अब देखिए ये डाटा कलेक्शन का मैंने आपको यहाँ पे बताया है, डाटा कलेक्शन कैसे किया जाता है। देखिए डाटा आप कलेक्ट कर सकते हैं इंटरव्यू से, ठीक है, क्वेश्चनर से, सर्वे से, ऑब्जर्वेशन से, डॉक्यूमेंट एंड रिकॉर्ड से, फोकस ग्रुप से या ओरल हिस्ट्री से आप डाटा इकट्ठा कर सकते हैं। तो इसका आंसर था यहाँ पे ऑब्जर्वेशन, ठीक है। So after independence first commission, यानी कि भारत की आज़ादी के बाद 1947 के बाद पहली कमीशन कौन सी बनी थी, वो थी यूईसी कमीशन, यानी कि यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन। ये किन्होंने बनाई थी? राधा कृष्णन कमीशन, ठीक है, राधा कृष्णन कमीशन, जो कि यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन थी।
सो देखिए अगला क्वेश्चन था कि यूनेस्को हेरिटेज यूनिवर्सिटी कौन सी है। देखिए आपको पता है कि तक्षशिला 1980 में थी और नालंदा, देखिए यहाँ पे नालंदा 2016 में थी, ठीक है, 2016। तक्षशिला थी 1980 में, नालंदा थी 2016 में। यूनेस्को क्या है, देखिए यूनेस्को जो है वो वर्ल्ड हेरिटेज साइट को काउंट करता है, ठीक है। तो इंडिया में तक्षशिला 1980 में यूनेस्को ने हेरिटेज यूनिवर्सिटी को रखा था और नालंदा को दो हज़ार दो हज़ार सोलह में, ठीक है। सो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन था wind energy state state rank 2021। आप देखिए हर साल जो होते हैं वो हर स्टेट को विंड एनर्जी के अकॉर्डिंग रैंक दिए जाते हैं। तो कोविड की वजह से क्या हुआ कि वो तब दे नहीं पाए, तो अभी 2021 में देखिए आपको बताना है कि कौन सी जो स्टेट है वो सबसे ऊपर है विंड एनर्जी स्टेट रैंक में। आप देखिए जो इंडिया का जो विंड एनर्जी सेक्टर है, आपका थोड़ा सा मैं यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। देखिए क्वेश्चन फिर से आ सकता है, आपको मैंने यहाँ पे पूरा यहाँ पे दिया है जिसमें बताया कि कौन कौन सी स्टेट सबसे ऊपर है, तो आपको ये याद करनी ज़रूरी है। आज भी क्वेश्चन आया था, ठीक है। इंडिया का देखिए जो एनर्जी विंड एनर्जी सेक्टर है, ठीक है, उसमें प्रोग्रेस लगातार हो रही है। सो गवर्नमेंट जो है वो इकोसिस्टम को मजबूत बना रही है, ठीक है। इसके लिए प्रोजेक्ट लेके आई है जिसकी जो कैपेबिलिटी है, ठीक है, जो मैन्युफैक्चरिंग बेस है वो दस हज़ार मेगावाट पर एनम हो, यानी कि साल के लिए एक साल में दस हज़ार मेगावाट पर एनम कैपेबिलिटी लेके आना, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है स्ट्रॉन्ग इकोसिस्टम करने के लिए, ठीक है। और देखिए अभी मैं करंटली बात करूं तो the country currently has fourth highest wind install capacity in the world. अब देखिए जो इंडिया है वो दुनिया के चौथे नंबर पे है विंड एनर्जी इंस्टॉल कैपेसिटी में, ठीक है। सो 2021 की बात करते हैं, यहाँ पे देखिए गुजरात है नंबर वन में, राजस्थान नंबर टू पे, महाराष्ट्र है नंबर थ्री पे, तमिलनाडु नंबर चार, मध्य प्रदेश नंबर पाँच, कर्नाटक छः, आंध्र प्रदेश सात, ठीक है। तो टोटल क्या है, सेवन स्टेट्स हैं विंड एनर्जी में। तो आपको बोल सकते हैं कि सबसे नीचे क्या है आंध्र प्रदेश, सबसे ऊपर कौन है गुजरात, ठीक है। तो आपको ये याद करना ज़रूरी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इकतीस मार्च 2021 को इनकी ये टोटल कैपेसिटी यहाँ पे काउंट की गई थी, ठीक है। तो इन्होंने around sixty point one forty nine billion units जो है दो हज़ार बीस इक्कीस में किए हैं। सो ये विंड एनर्जी हो गया। अब है सोलर एनर्जी स्टेट रैंक 2021। अब देखिए सबसे ऊपर है राजस्थान, फिर है कर्नाटका, फिर है गुजरात, फिर है तमिलनाडु, फिर है आंध्र प्रदेश। अब देखिए कई बताते हैं कि कर्नाटका ऊपर है। अब देखिए कर्नाटका 2021 में मार्च का जो मंथ था, ठीक है, मार्च 2021, मार्च 2021 में कर्नाटका ऊपर था, ठीक है, राजस्थान दूसरे नंबर पे था। लेकिन देखिए अभी जो रिसेंट है, अभी जो सितंबर का मंथ था, ठीक है, ट्वेंटी थर्ड या थर्टी सितंबर को फिर से रैंक दिया गया तो राजस्थान दूसरे नंबर से पहले नंबर पे चला गया और कर्नाटका पह, दूसरे नंबर पहले नंबर से दूसरे पे आ गया। यानी कि इस साल स्टार्टिंग में कर्नाटका पहले पे था, राजस्थान दूसरे पे था, लेकिन अभी क्या है, सितंबर के मंथ में राजस्थान पहले नंबर पे आ गया। अगर आपको क्वेश्चन आता है तो आप राजस्थान पे क्लिक करिए, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन था ये वाला। देखिए ये ऐसा क्वेश्चन था, आपको नंबर सीरीज में थे, आपको देखिए रॉन्ग नंबर सीरीज यहाँ पे देखनी थी। सो देखिए six four two point five five point seven five ten twenty five point five. अब इसमें से आपको रॉन्ग नंबर सीरीज देखनी है, तो इसका राइट आंसर था सी, यानी कि दस। अगर देखिए मैं सबको काउंट करता हूँ, six into zero point five plus one, यहाँ पे आएगा फोर, ठीक है, यानी कि अगली संख्या आ गई। टू पॉइंट फाइव कैसे आई, फोर को वन से किया, ठीक है, ऐसे करके। तो देखिए जब हमने फाइव पॉइंट सेवन को टू से किया, ठीक है, तो यहाँ पे आ गया आंसर नाइन, यानी कि यहाँ पे क्या है टेन, यहाँ पे आने चाहिए नाइन। अगर यहाँ पे नाइन आता तो ये राइट होता, लेकिन यहाँ पे है टेन, इसलिए ये रॉन्ग है, ठीक है। तो सब्सक्राइब करिए Study Bharat 2.0। अगर आपको नोट चाहिए, ठीक है, होम डिलीवरी चाहिए, पीडीएफ चाहिए, आपको कोई भी सब्जेक्ट चाहिए तो आप हमें इस नंबर पे कॉन्टैक्ट व्हाट्सअप कर सकते हैं। साथ में सब्सक्राइब करिए यूट्यूब चैनल, साथ में बेल आइकन प्रेस करिए कि ताकि जैसे वीडियो है आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और साथ में सब्सक्राइब करिए Study Bharat 2.0। ये भारत का पहला ऐसा यूजीसी का यूट्यूब चैनल है जहां पे आपको TEST SERIES के क्वेश्चन आंसर करवाए जाएंगे और जाते हैं UGC NET PAPER 1 PAPER 2 के लिए। तो दोनों चैनल को सब्सक्राइब करिए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।